नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
मणिपुर की राजधानी इंफाल में हिंसक भीड़ ने तीन लोगों को जिंदा जला दिया। इसमें मां बेटे भी शामिल हैं। तीनों इलाज कराने के लिए एम्बुलेंस से जा रहे थे। रास्ते में करीब 2000 लोगों की भीड़ ने हमला कर दिया और गाड़ी में आग लगा दी। पुलिस के मुताबिक आग लगने के बाद राख से सिर्फ हड्डियां मिली। हालांकि ये घटना रविवार की है, मगर इसकी पूरी डिटेल दो दिन बाद सामने आई। मृतकों की पहचान सात साल के टॉनसिंग हैंगिंग, उनकी मां मीना हैंगिंग और उनकी रिश्तेदार लीडिया के रूप में की गई है। इन तीनों पीड़ितों ने तीन मई से इंफाल से लगभग पंद्रह किलोमीटर पश्चिम में कांगचुप में असम राइफल्स कैंप में शरण ले रखी थी। अधिकारियों के मुताबिक कई कुकी परिवार असम राइफल्स में शिविर में रह रहे हैं। यहाँ कभी-कभार बाहर से फायरिंग होती है। मैतेई समुदाय के लोग उन इलाकों को निशाना बनाते हैं जहाँ कुकी रह रहे हैं। रविवार को ऐसे ही एक हमले में बच्चे समेत तीन लोग घायल हो गए थे। इसके बाद कैंप के अधिकारियों ने इंफाल पश्चिम के एसपी इम्बोचा सिंह से संपर्क किया और उनसे पीड़ितों को इंफाल अस्पताल ले जाने की व्यवस्था कराने की बात कही। शाम सवा पाँच बजे एसपी की निगरानी में मरीजों को और एक नर्स को लेकर एम्बुलेंस कैंप से रवाना हुई। असम राइफल से कोई भी उनके साथ नहीं गया था। एम्बुलेंस अभी आधे रास्ते ही पहुंची थी कि हिंसक भीड़ ने गाड़ी को आग के हवाले कर दिया। असम राइफल्स के सूत्रों ने कहा कि उन्हें रविवार शाम बाद में पता चला कि एसपी के सामने एम्बुलेंस में आग लगा दी गई और तीन लोगों की मौत हो गई थी। चालक और नर्स मौके से फरार हो गए। आरएएफ के एक सूत्र ने कहा, यह घटना हैरान करने वाली है। यहाँ की स्थिति से निपटने के लिए इंफाल में तैनात होने के बाद से हमने कभी भी एम्बुलेंस पर किसी तरह का हमला नहीं देखा। इस अग्निकांड में जिस मां की मौत हुई है वो मैतेई समुदाय की है, जिनकी शादी एक कुकी से हुई थी। मृतकों के एक रिश्तेदार ने कहा कि हम तीन मई से मैतेई समुदाय से अत्याचारों का सामना कर रहे हैं, लेकिन रविवार की घटना सबसे बुरी थी। शव जले हुए थे, राख में केवल कुछ हड्डियां ही मिली थी।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।